मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2025 में गंगा सप्तमी कब है, जानिए दिन व तारीख क्या है, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा करने की विधि क्या है और सप्तमी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में गंगा सप्तमी का विशेष महत्व बतलाया गया है। हिंदी कैलेंडर के अनुसार हर वर्ष वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को गंगा सप्तमी मनाई जाती है। ऐसी मान्यता है कि आज के दिन ही भगवान ब्रह्मा जी के कमंडल से माता गंगा की उत्पत्ति हुई थी, इसलिए गंगा सप्तमी के दिन जो भी गंगा जी में डुबकी लगाते हैं उनके सात जन्मों के पाप धुल जाते हैं और उसे अमृत की प्राप्ति होती है। और स्नान करने से समस्त रोग, दोष एवं सभी समस्याओं से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। साथ ही गंगा सप्तमी के दिन शुभ मुहूर्त में की गई उपासना से मोक्ष की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार गंगा सप्तमी के दिन प्रातःकाल स्नान करते समय माता गंगा का ध्यान करें। इसके बाद सूर्य देव को एक लोटा जल अर्पित करें और घर के मंदिर में धूप दीप करके सभी देवी देवताओं का गंगा जल से अभिषेक करें। इसके बाद माता गंगा का ध्यान करते हुए उन्हें पुष्प अर्पित करें और गंगा मैया को भोग लगाएं। फिर माता गंगा की आरती करें। गंगा सप्तमी के दिन गंगा स्नान करते समय गलत दिशा की ओर मुख नहीं करना चाहिए, बल्कि नदी की धारा या सूर्य की ओर मुख करके स्नान करना चाहिए। आज के दिन सूर्य देव को गंगा जल जरूर अर्पित करना चाहिए। मान्यता है कि गंगा जी में स्नान करते समय मन में नकारात्मक विचार नहीं आने चाहिए। गंगा जी में स्नान करते समय साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। गंगा स्नान करने के बाद गंगा श्लोक का पाठ करना चाहिए। इससे आपको गंगा स्नान का पूर्ण फल प्राप्त होता है।
गंगा सप्तमी के दिन स्नान करने के बाद दान जरूर करना चाहिए। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में गंगा सप्तमी कब है। तो आपको बता दें कि वर्ष 2025 में गंगा सप्तमी 3 मई दिन शनिवार को मनाई जाएगी। गंगा सप्तमी मध्याह्न पूजा का शुभ मुहूर्त है 3 मई 2025 को सुबह दस बजकर चौवालीस मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। यानी पूजा करने की कुल अवधि होगी दो घंटे उनतालीस मिनट। सप्तमी तिथि प्रारंभ होगी 3 मई 2025 को सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट पर। सप्तमी तिथि समाप्त होगी 4 मई 2025 को सुबह सात बजकर अट्ठारह मिनट पर।